साथियों, भारत लोगतंतर की जननी है, मदर अब डेमोक्रेसी है, भारत के लोगतंतर की बड़ी विशेष्था ये भी है कि समय के साथ इसमें निरंतर बदलाव आता रहा है, हर यूग में, हर पीड़ी में, लोगतंतर को और आधुनिक बनाने, और अधिक ससक्त करने का निरंतर प्रयास हुआ है, समय के साथ जिस तरह कई बार समाज में कुछ कम्यां गर कर जाती हैं, वैसे ही लोगतंतर के सामने भी समय समय पर चुनोतियां आती रही हैं, इन कम्यों को दूर करते रहना, खुद को परिस्कूत करते रहना, भारतिय लोगतंतर की खुबी है, और इसमें, हर किसी ने अपना युगदान दिया है, एकाद दो अपपा छोड़ दे, तो हमारे हाँ लोगतंतर को लोगतंतरिक तरीके से मजबूत करने की गवरवशाली परंपरा रही है, इतिहां इसलिए, हमारा भी ये दाइत्व हैं, कि अपने प्रयासों से, हम लोगतंतर को और जादा मजबूत करते रहें, आज, जो भी चुनवतियां, हमारे लोगतंतर के सामने हैं, समय के साथ जो भी कमियागर कर गई हैं, उन्हें दूर करते हुए, हम आगे बढ़ें, ये लोगतंतर की भी हम से अपेच्छा हैं, और देश की भी हम सभी से अपेच्छा हैं, आज का है एतिहासिक आउसर लोग तंत्र को ससकत और समरुद्ध करने के संकल्प को दोहराने का भी एक बहत्री आउसर है हमारे भारत में विबिन विचारों विबिन परंपराओं का समावेश होता रहा है और हमारा लोग तंत्र हमें ये बात सिखाता है कि कोई एक विचार ही उत्तम हो ये जरूरी नहीं है हम तो उस सब्विता से पले बड़े हैं जिसमें कहा जाता है आनो भद्राहा कृत्वो यंतु विश्वतह यानि हार तरब से नेक विचार हमारे पास आएं हमारा लोग तंत्र हमें प्रेडा देता है नमिंता को स्विकारने की नए विचारों को स्विकारने की प्रदान मंत्री संग्रहालय में आने वाले लोगों को लोग तंत्र की इस ताकत के भी दर्शन होंगे विचारों को लेकर सहमती ऐसहमती हो सकती है अलग-अलग राजनितिक धाराएं हो सकती है लेकिन लोग तंत्र में सबका धे एक ही होता है देश का विकास इसलिए ये म्यूजियम सिर्फ प्रदान मंत्रियों की उपलब्दिया उनके योगदान तक सिमित नहीं है ये हर विशम परिस्तितियों के बावजूद देश में गहरे होते लोग तंत्र हमारी समस्कृति में हजारों वर्षों से फले फुले लोगतांत्रिक समस्कारों की मजबूती और समिधान के प्रती ससक्त होती आस्ता का भी प्रतीक है